Hello guys, welcome to the channel Code Easy. और आज की वीडियो में करने वाले हैं Python Array और लिस्ट। तो बेसिकली क्या होता है, Python built in array support नहीं करता, बिल्ट इन एरे नहीं होते हैं पाइथन के अंदर। तो पाइथन में क्या करते हैं, उसकी जगह पे एरे को रिप्लेस करने के लिए Python List इंट्रोड्यूस किया हुआ है। तो ऑलरेडी मैंने Python List के ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है, तो थोड़ा सा इसमें करेंगे, ज़्यादा नहीं खींचेंगे इस वाली वीडियो को। तो किस तरह से काम करते हैं यार लिस्ट के साथ हम लोग। अगर आपको एरे में काम करना ही है तो नमपाई की एक लाइब्रेरी आती है पाइथन में, ठीक है, वो इंपोर्ट करके भी आप एरे के साथ काम कर सकते हो। बट अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पे लिस्ट के बारे में बात करेंगे कि लिस्ट कैसे काम करती है। तो मैं क्या कर लेता हूँ, फटाफट से एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ यार, नेम्स की लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद उसके अंदर क्या करूँगा, मैं एक्सेस करूँगा एलिमेंट्स को, कैसे एक्सेस करते हैं। तो मैंने एक नेम वेरिएबल बना लिया है, ठीक है। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, 3-4 नाम डाल देता हूँ। पहला मैंने डाल दिया राम डाल दिया, दूसरा मैंने डाल दिया राहुल, ठीक है, तीसरा मैं डाल देता हूँ नीरज, ठीक है। तो मैंने 3 नाम डाल दिए इसके अंदर। अब मुझे क्या करना है, एलिमेंट को एक्सेस करना है। तो क्या होता है बेसिकली, जैसे एरे में क्या होता है, इंडेक्सिंग होती है। तो जो पहला एलिमेंट होता है वो 0 इंडेक्स पे होता है, उसका अगला वाला एलिमेंट क्या होता है 1 पे होता है, अगला वाला 2 पे होता है, फिर 3 4 5 6, इस तरह से इंडेक्सिंग चलती है। तो क्या करूँगा, अगर मुझे एरे का पहला एलिमेंट एक्सेस करना है तो मैं कैसे एक्सेस करूँगा। तो मैं जो वेरिएबल में जिसमें कि मेरा एरे स्टोर है या फिर मेरी जो लिस्ट स्टोर है जिस वेरिएबल के अंदर, तो मेरा वो नेम वेरिएबल है जिसके अंदर मेरी लिस्ट स्टोर की हुई है। तो मुझे पहला एलिमेंट प्रिंट कराना है, तो मैं क्या करूँगा, प्रिंट लिखूंगा यहाँ पे और उस वेरिएबल का नाम लिखूंगा। यहाँ पे नेम वेरिएबल मैंने लिया हुआ है और उसके अंदर 0 यहाँ पे लिखूंगा, ये इंडेक्स। तो बेसिकली ये एक इंडेक्स है। तो अब मैं इसको एक बार रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्या करेगा, ये पहला वाला जो इंडेक्स में वैल्यू पड़ी थी उसको इसने प्रिंट कर दिया है, ठीक है। तो इस तरह से क्या करता है, ये प्रिंट करता है। तो हमें एरे या लिस्ट की ज़रूरत क्यों पड़ती है सब तो पहले आपने जैसे वेरिएबल्स देखे होंगे कि यार अगर आपको वैल्यू स्टोर करनी होती है तो ये जितने भी डेटा स्ट्रक्चर होते हैं आपकी वैल्यूज़ को होल्ड करने के लिए बनाए हुए हैं कि जब भी आप प्रोग्रामिंग करते हो आपके पास एक बड़ा डेटा है या फिर आप एम्प्लॉयज़ का रिकॉर्ड डेटा बना रहे हो या फिर एम्प्लॉय से रिलेटेड कोई टेबल क्रिएट कर रहे हो, एम्प्लॉय के रिकॉर्ड्स का डेटा बना रहे हो, तो क्या होता है एक कंपनी के अंदर कई सारे एम्प्लॉयज़ होते हैं, 100, 200, 500, 1000, 1 लाख एम्प्लॉय। तो क्या होता है उन सारे एम्प्लॉयज़ को क्रिएट करने के लिए सपोज आप 10 एम्प्लॉयज़ का डेटा बना रहे हो तो आप 10 वेरिएबल तो नहीं क्रिएट करोगे। सपोज मैं एक वेरिएबल लेता हूँ नेम 1 इक्वल टू राम, ठीक है, मैंने यहाँ पे ले लिया RAM Ram, ठीक है, पहला वाला नाम ले लिया। चलो मैंने एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया नेम 1। फिर मैं दूसरा मेरा एम्प्लॉई है, ठीक है, उसका नाम राहुल है, ठीक है, तो फिर मैंने एक और वेरिएबल क्रिएट कर दिया नेम 2 इक्वल टू राहुल। तो मैं यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूँ कि हम लोग एरे यूज़ क्यों करते हैं, ठीक है। तो अब मेरा नेम 3 है, फिर मैंने नेम 3 इक्वल टू कर दिया क्या, NEERAJ Neeraj, ठीक है। यहाँ पे तो इस तरह से क्या होगा, अगर मेरे पास 100 एम्प्लॉई है तो मुझे 100 वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है यार। इतने सारे वेरिएबल्स बनाओगे उतना टाइम खर्च होगा आपका, ठीक है, इतना टाइम लगाओगे आप इतने वेरिएबल्स बनाने के लिए। तो उसकी जगह पे क्या कर सकते हो आप, अगर आपके वहाँ मल्टीपल वैल्यूज हैं स्टोर करने के लिए, तो आप सिंपल एक वेरिएबल बनाओगे नेम, ठीक है, अपनी लिस्ट डिफाइन करोगे यहाँ पे, और उसके अंदर कॉमा कॉमा करके अपना क्या करना है, एम्प्लॉयज़ के नेम लिख देना है। तो क्या हो गया, आप एक सिंगल वेरिएबल के अंदर इतने सारे कितने भी एम्प्लॉय, 100, 1000, 1 लाख या इससे ऊपर भी एम्प्लॉय आपके एक एरे के अंदर आप डाल सकते हो, लिस्ट के अंदर डाल सकते हो। और एक्सेस करना भी ईजी है, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है कि जीरो इंडेक्स पहली वैल्यू आपको पता है जीरो इंडेक्स पे होगी, दूसरी वैल्यू आपकी फर्स्ट इंडेक्स पे होगी, तीसरी वैल्यू आपकी थर्ड इंडेक्स सेकंड इंडेक्स पे होगी। तो इस तरह से हम लोग इसको एक्सेस कर लेंगे। और अगर आप मॉडिफाई भी करना चाहते हो, सपोज आपने गलती से कोई नाम डाल दिया जो कि सेकंड इंडेक्स पे आप चाहते थे यार राहुल की जगह पे ना रवि होना चाहिए था, तो आप वो भी मॉडिफाई कर सकते हो। वो कैसे करेंगे हम लोग, नेम अब जो सेकंड वाली वैल्यू है वो कौन से इंडेक्स पे होगी, फर्स्ट इंडेक्स पे होगी, क्योंकि हम जीरो से स्टार्ट करते हो। नेम 1 इक्वल टू मैं यहाँ पे असाइन कर दूंगा, क्या करना मुझे यहाँ पे रवि कर दूंगा मैं इसको। तो जब मैं इसको प्रिंट कराऊंगा, इसके बाद प्रिंट नेम करता हूँ, अब मेरी लिस्ट देखना अब क्या हो गई है मैंने मॉडिफाई करने के बाद। तो मेरी लिस्ट में क्या हो गया है, राम जहाँ पे राहुल था वहाँ पे रवि अपडेट हो गया है। तो इस तरह से आप लिस्ट को अपडेट भी कर सकते हो, ठीक है। आपको अगर लेंथ कैलकुलेट करनी है अपनी लिस्ट की कि लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो आप अपनी लेंथ भी कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। len करके एक बिल्ट इन फंक्शन आता है पाइथन का, उसमें क्या करना है अपना, आपको अपनी लिस्ट को असाइन कर, अपनी लिस्ट को रख देना है, ठीक है। len के अंदर अपनी लिस्ट जो वेरिएबल है आपका, लिस्ट का वेरिएबल है, उसको रख देना है, तो ये आपको लेंथ निकाल के दे देगा। तो इसकी लेंथ कितनी है, तीन एलिमेंट्स हैं इसके अंदर, 3 वैल्यूज हैं, तो 3 इसकी लेंथ होगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, एक्सेस करना है। आपके पास सपोज 1000 नेम है एक लिस्ट के अंदर, तो आप एक एक करके इंडेक्स के थ्रू तो एक्सेस करोगे नहीं उसे, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लूप चला सकते हैं, फॉर एक्स इन नेम, ठीक है, और प्रिंट कर दिया मैंने एक्स को, तो एक एक करके तो हमने लूप बना लिया। यहाँ पे लूप में क्या करना है कि अपने जिस तरह से मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि फॉर एक्स इन नेम, तो क्या होगा, एक एक करके क्या होगा, ये जो नेम है ये एक लिस्ट है, इसके अंदर राम, राहुल और नीरज रखा हुआ है। यहाँ पे मैंने अपडेट कर दिया था तो रवि हो गया था, राम, रवि और नीरज है। तो पहली बार जब लूप चलेगा तो ये क्या करेगा, पहली वैल्यू देगा, दूसरी बार लूप चलेगा दूसरी वैल्यू देगा, तीसरी बार लूप चलेगा तीसरी वैल्यू भी देगा, और एक एक करके प्रिंट करता रहेगा इनको। तो मैं एक बार रन करके दिखा देता हूँ आपको कैसे, ठीक है। तो राम, रवि और नीरज, इस तरह से आप क्या कर सकते हो, अपने लिस्ट को प्रिंट भी कर सकते हो लूप के थ्रू, ठीक है। और एक नया एलिमेंट ऐड करना है लिस्ट के अंदर, आपने एक लिस्ट बना दी 1000 की एक, ठीक है, इनिशियली, और नया एलिमेंट ऐड करना चाहते हो अपने लिस्ट के अंदर, तो वो कैसे कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे नेम अपना लिस्ट का नाम लिखना है यहाँ पे, ठीक है, जिस भी वेरिएबल में लिस्ट है, लिस्ट डॉट अपेंड एक मेथड होता है लिस्ट का, ठीक है, उसके अंदर अपेंड में जो भी आप नाम देना चाहते हो, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे पवन दे देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, प्रिंट कराऊंगा, तो आपको दिख जाएगा कि मैंने एक एलिमेंट ऐड कर दिया है इस लिस्ट के अंदर, ठीक है। यहाँ पे रन करके देखते हैं, तो अब भी मेरी लिस्ट क्या हो गई है, राम, रवि, नीरज और पवन। तो मैंने एक और एलिमेंट ऐड कर दिया है अपने लिस्ट के अंदर, इसे ऐड कर दिया है इस एलिमेंट को, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं यार कि हम अगर कोई एलिमेंट को क्या करना है, अगर हमें डिलीट करना है, एलिमेंट को रिमूव करना है अपने लिस्ट के अंदर से, तो वो हम कैसे यार रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या होता है, पॉप फंक्शन आता है। पॉप फंक्शन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। लेकिन पॉप फंक्शन में क्या होता है, हमको इंडेक्स देना पड़ेगा। तो दो मेथड है रिमूव करने की, तो पॉप है और एक दूसरा मेथड है रिमूव, ठीक है। तो पॉप मेथड क्या लेता है, इंडेक्स लेता है। तो अगर मैं पॉप यूज़ करूँगा, ठीक है, तो मैंने क्या कहना है, नेम डॉट पॉप 1, तो क्या क्या डिलीट हो जाएगा इसके अंदर से, जो फर्स्ट इंडेक्स पे यानी कि वैल्यू है 0 1, रवि यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब मैं इसको प्रिंट कराता हूँ, ठीक है, प्रिंट मैं कराता हूँ इसको नेम को, तो यहाँ से इस वाले जो लिस्ट है, अब जो लिस्ट प्रिंट होगी उसके अंदर रवि नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो आप राम, नीरज और पवन आ रहा है, रवि यहाँ से डिलीट हो गया है। दूसरा मेथड क्या है, रिमूव है। रिमूव के अंदर क्या होता है, आपको वैल्यू देनी पड़ती है। सपोज मैं नेम डॉट रिमूव करता हूँ, ठीक है, इसके अंदर आपको वैल्यू देनी पड़ेगी, कौन सी वैल्यू रिमूव करनी है, मेरे को राम को रिमूव करना है इसके अंदर से। तो मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। अब मुझे इसे प्रिंट कराना पड़ेगा, यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ मैं इसको नेम को, ठीक है। नेम मैंने प्रिंट कराया, अब देखना क्या आता है, यहाँ से नीरज और पवन रह गया, बस हो गया, राम भी रिमूव हो गया मेरे इसके अंदर से, ठीक है। तो इस तरह से करते हैं। और भी काफ़ी सारे मेथड्स होते हैं यार इसके अंदर, आपको शॉर्ट करना है, रिवर्स करना है, ठीक है, इंसर्ट करना है, इंडेक्स निकालना है आपको, ठीक है, एक्सटेंड करना है, काउंट करना है। तो ये सारे मेथड हैं, मेथड देख लेंगे ऑनलाइन बहुत सारे मिल जाएंगे आपको ट्यूटोरियल्स, उसमें आपको मेथड्स मिल जाएंगे कैसे करते हैं। रिवर्स करना है अपनी लिस्ट को तो डॉट रिवर्स फंक्शन आता है, उससे आप क्या कर सकते हो, रिवर्स कर सकते हो अपनी लिस्ट को, ठीक है। तो एक बार दिखा देता हूँ, नेम डॉट रिवर्स करोगे तो ये क्या करेगा, रिवर्स कर देगा आपकी लिस्ट को। और यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ, प्रिंट नेम। तो इसने क्या कर दिया, नीरज और पवन था, इसने पवन और नीरज रिवर्स कर दिया। तो इतना ही था यार इस वाली वीडियो में। Thank you so much for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में।